नमस्कार। पाठ एक के भाग एक में हमने परिवार के रिश्ते नातों के बारे में पढ़ा। ये रिश्ते नाते हमें जन्म से ही मिलते हैं, जैसे माता पिता, भाई बहन, दादा दादी आदि। लेकिन समाज में कुछ ऐसे रिश्ते भी हैं जिसे हम अपनी पसंद से चुनते हैं और यह रिश्ता है मित्रता। मित्र के साथ घंटों समय बिताना कितना अच्छा लगता है। हम उनके साथ कुछ भी बातें शेयर कर सकते हैं। वैसे जो मित्र मुसीबत में काम आते हैं वे सच्चे मित्र होते हैं। अब आइए पाठ में हम दिनेश और संदीप की मित्रता के बारे में पढ़ते हैं। आप देख सकते हैं ये दिनेश है। इसके एक पैर में पोलियो होने की वजह से चलने में तकलीफ है। पोलियो क्या है, क्या आप जानते हैं? यह एक संक्रामक रोग है जो पोलियो विषाणु से मुख्यतः छोटे बच्चों में होता है। यह बीमारी बच्चे के किसी भी अंग को जिंदगी भर के लिए कमजोर कर देती है। आपने ध्यान दिया होगा, शून्य से पाँच वर्ष तक की आयु के सभी बच्चों को इस बीमारी से लड़ने के लिए पोलियो ड्रॉप्स पिलाई जाती है। चलिए अब कहानी की ओर बढ़ते हैं। तो दिनेश को चलने में तकलीफ है। उसका एक मित्र है संदीप। वे दोनों पांचवी कक्षा के छात्र हैं और उत्क्रमित मध्य विद्यालय चानो बिष्णुगढ़, जो कि हजारीबाग में है, वहाँ पढ़ते हैं। संदीप प्रतिदिन दिनेश को अपने साथ विद्यालय ले आता और ले जाता है। पढ़ने लिखने में दिनेश काफ़ी तेज है। कुछ ही दिन पहले संदीप के पिताजी ने संदीप को एक साइकिल लाकर दी है। अब संदीप दिनेश को रोज अपनी साइकिल पर बैठाकर स्कूल ले जाता है और फिर स्कूल में से पढ़ने के बाद वापस साइकिल में ले आता है। संदीप ने दिनेश को भी साइकिल चलाना सिखा दिया। तो बच्चों, इस पाठ में आपने अभी पढ़ा कि हमें मित्रता कैसी करनी चाहिए, हमारी मित्रता कैसी होनी चाहिए। तो अभी हमने संदीप और दिनेश की मित्रता के बारे में जाना। तो बच्चों, क्या आपके विद्यालय में भी दिनेश की तरह कोई साथी है? यदि हाँ, तो क्या आप उसकी मदद करते हो? तो आज हमने इस वीडियो में परिवार एवं संबंधियों से रिश्तों नातों के बारे में जाना तथा मित्रता की समझ विकसित की।